प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने NCMC लाउंच किया है NCMC यानि National Common Mobility Card क्या है ये कार्ड? क्यों आपको खरीदना चाहिए ये कार्ड? और क्या-क्या फाइदे हैं इस कार्ड के आपको बताएंगे इस विडियो में और एक लाइन में कहें तो इतने सारे कार्ड की अब आपको ज़रूरत नहीं है एक ही कार्ड से सारा काम होगा आप देखनों एक टक टक मैं हूँ शुती शार्मा प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने NCMC यानि National Common Mobility Card लाउंच किया है ये कार्ड होगा एक ट्रावल कार्ड जिससे की आप कहीं भी भारत में ट्रावल कर सकते हैं और एक ही कार्ड से आप पेमिंट कर पाएंगे इस कार्ड को आप इस्तमाल कर पाएंगे पार्किंग की पेमिंट करने के लिए टोल टाक्स पे या फिर मेट्रो में भी ये एक ही कार्ड से सभी जगे पेमिंट होगी इस कार्ड का नाम दिया गया है One Nation One Card यानि आप भारत में कहीं भी हो एक ही कार्ड से आप सभी जगे पेमिंट कर सकते हैं ट्रावल ही नहीं सिरफ आप अगर किसी रीटेल शॉप में शॉपिंग कर रहे हैं या आपको ATM से पैसे निकालने हैं तो भी आप इस कार्ड का इस्तिमाल कर सकते हैं तो सभी कामों के लिए अब एक ही कार्ड होगा One Nation One Card के नाम से हाली में एहमदाबाद में मेट्रो की शुरुआत कुई और वहीं पे इस कार्ड की घोशना भी हुई और वहीं ये लाउंच भी किया गया सबसे पहले और आपको पता दें ये कार्ड रूपे पे चलेगा और कई बार ऐसा होता है कि आप मेट्रो में ट्रावल कर रहे हैं बस में ट्रावल कर रहे हैं तो चेंज नहीं होती है तो अब आपको चेंज की चिंता करने की जुरूरत नहीं सिर्फ आपको ये कार्ड लेना है इसकी थूपेमिंट करना है और जो balance है आपका वो आपके पास रहेगा बाकी जितना भी आपका किराया है वो चार्ज हो जाएगा वहीं आपको बता दें कि अभी जो card जादा तर इस्तमाल हो रहे थे वो तो भारत के भार की technology का इस्तमाल हो रहा था और ये card आप भारत में कहीं भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपने card दिल्ली में बनाया है फर्स कीजे तो आप केरला में travel कर रहे हैं तो वहाँ पे भी ये card आप यूज करके इसमें जो charges हैं वो दे सकते हैं नहां पे भी आप हो या travel के लिए या shopping के लिए अगर आपको ATM से पैसे निकालने हैं तो भी वही stored value card पर support करती है offline transaction जो travel needs को minimal financial risk के साथ लाती है यानि ये card support करता है operator specific applications भी जैसे monthly passes, season tickets और बहुत कुछ और क्या क्या कर सकते हैं आप इस card से और कहां से मिल सकता है आपको card ये आपको पूरी जानकारी हम आपको देते हैं सबसे पहले आपको बता दें कि ये card रूपे debit या credit card के जैसा ही है जो bank से issue होगा ये debit और credit card या prepaid card की तरह ही है contactless card है जैसे metro rail card होता है आप किसी भी bank से संपर्ख कर सकते हैं रूपे card खरीदने के लिए और उसमें होना चाहिए NCMC support यानि National Commonwealth Mobility का support होना चाहिए उस card में वहीं आपको बता दें कि ये जो card है 25 से भी जादा banks के पास है और आप वहां से ले सकते हैं जैसे SBI और PNB वहीं आपको बता दें कि ये जो card है आप PTM payment bank से भी issue करा सकते हैं ये make in India card है और पूरी technology जो है भारत में ही बनी है वहीं आपको बता दें कि इसमें ATM पर use करने पर 5% cash back है और 10% cash back है किसी merchant outlet पर आप अगर इसे इसे इस्तिमाल करते हैं जब आप कहीं बाहर travel कर रहे हैं तो one nation one card अब शुरू ही हो गया है तो हम आपसे कहेंगे कि आप भी अपना एक card बनवा ले ताकि आपको travel में पूरी सहूलियत हो और इतने सारे card जैसा बताया आपको इस्तिमाल करने की ज़ुरत नहीं है एक ही card से आपका पूरा काम हो जाएगा one nation one card आप किस तरहे ले सकते हैं खरीच सकते हैं और क्या क्या होगा इससे आपको इस वीडियो में बताया और कुछ जानना चाहते हैं तो comment section में लिखें और my channel को subscribe जरूर करें